हेलो एवरिवन एम दिपक सावंत वेलकम यू तो मैं चेनल टॉपर्स बाइलोजी बच्चो आज हम बात करने वाले हैं स्टांडर इलेवन्थ चेप्टर टू बायोलोजिकल क्लासिपिकेशन मायोलोजिकल क्लासिपिकेशन में आज हम बात करेंगे कंपेरिजन करेंगे केरेक्टर स्टिक्स के बीच में जो फाइव किंग्डम क्लासिपिकेशन है जैसे किंग्डम मोनेरा प्रोटिस्टा फंजाई प्लांटी और एनिमेलिया तो इनकी जो केरेक्टर है इनके बारे में आज हम कंपेरीजन करेंगे सो बच्चों आज का जो वीडियो लेक्चेर है यह आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है नीट पॉइंट ऑफ व्यू से भी आज का जो टॉपिक आपके लिए काफी माईने रखता है आपकी स्कूल की एक्जाम के लिए भी बहुत इंपोर्टेंट है दुसरा जो बेजिक हमको आइडिया आती है कि किंग्डम मोनेरा में जो और्गेनिजम को हमने रखा हुआ है तो जो और्गेनिजम किंग्डम मोनेरा के अंदर है उनको हमने किंग्डम प्लांटी में क्यों नहीं रखा हुआ है या तो किंग्डम फंजाई में जो और्गेनिजम में सो उनको हम किंग्डम प्रोटिस्टा में क्यों नहीं रखते हैं तो यह जो मतलब कि हमने किंग्डम मोन करेंगे तो जैसे मैंने आपको बताया कि आज का वीडियो लेक्चर आपके लिए बहुत माइने रखता है तो प्लीज वाच टूड़े वीडियो लेक्चर टील एंड इस इस मैं सींसर रिक्वेस्ट तो यू सो बच्चों जैसे आप देखो कि जितने भी लिविंग और्गेनिजम है जो उमारा टॉपिक है बाइलो जिकल क्लासिपृकेशन तो जितने भी लिविंग और्गेनिजम है वो उनके क्यरेक्टर को औन इसके बेजिक की रिप्लेग्टर्स लिये थे जैसे को रियाख जा किया है जिससे हमारे लिए study बहुत easy हो जाती है क्योंकि हमको मालूम है there are more than 1.5 million animals and more than 0.5 million plants अब सारे each and every living organism के character को याद रखना हमारे लिए मुस्किल है किसी के लिए भी यह possible नहीं है तो हम क्या करते हैं कि जिनके character same है उनको हम एक ही पींग्डम मोंनेरा में जो organism होंगे उनके आल्मोस्ट के बेरा जो character होंगे वो सेम character होंगे इसे ही फंजाई हो गया आपका देन हो गया अपका प्लांट और देन हो गया अप जीसे देखो तो लाच्ट वीडियो लेक्टिर मतब इससे पहले विडियो लेक्चेर में हमने five kingdom classification के बारे में discussion की थी उससे पहले हमने biological classification two kingdom classification भी हमने देखा था फिर भी थोड़ा हम revision कर लेते हैं अगर किसी बच्चे का वो लेक्चेर मीस हो गया है तो हम थोड़ा revise कर लेते नीचे मेंने description में लिंक दी हुए आप उस लिंक के थ्रूँ उस वीडियो लेक्चेर को आप देख सकते हों तो जैसे देखो कि सबसे पहले जो केरलस लिनस थे सबसे पहले two kingdom classification किस ने दिया था तो careless लिनस लिनस ने जितने भी living organism थे उनको दो kingdom में classify किया था यह जो मैं यहां पे लिख रहा हूँ यह आपके need point of view से बहुत ही important है सो careless लिनस ने जितने भी living organism थे उनको दो kingdom में divide कर दिया था वो और वो kingdom कौन सा था planty बन्दब kingdom planty एन kingdom animal यह तो careless लिनस गिवन two kingdom classification यह आपको पूछा जाता है कि two kingdom classification किस ने प्रपोस किया था तो careless लिनस के बाद आंस ही कल एक दूसरे जो scientist थे आंस हीकल ने थ्री kingdom classification दिया था मैंस के आपको नीट की एक्जाम में आपको question पूछा जाता है who proposed three kingdom classification तो आंस हीकल प्रपोस three kingdom classification उन्होंने मतलब कि जो careless लिनस थे उन्होंने two kingdom classification दिया था kingdom planty और kingdom animal यह आंस हीकल ने एक दूसरा kingdom दिया था वो था प्रोटिस्टा तो इन्होंने three kingdom classification दिया प्रोटिस्टा प्लांटी और एनिमिल्या तो three kingdom classification एनिमिल्या अंडर्स्टोर बच्चों यहांसे आपको नीट में question पूछा जाता है वो प्रपोस थी kingdom classification नाओ अंस हीकल के बाद जो कोपलेंड थे उन्होंने four kingdom classification दिया था मिंस के कोपलेंड और जो अमारे थार्ड जो साइंटिस्ट होंगे वोंगे कोपलेंड सो कॉपलेंड प्रपोस फोर किंग्डम क्लासिफिकेशन चार किंग्डम क्लासिफिकेशन दिया था और वो कौन-कौन से किंग्डम थे किंग्डम मोनेरा, किंग्डम प्लोटिस्टा, किंग्डम प्लान्टाई और किंग्डम एनिमेलिया यह एम है और उसके बाद 1969 में अभी जो हम पॉइंट देख रहे हैं इस वेरी इंपोर्टेंट पॉइंट फोर योर नीट एक्जाम काफी बार नीट में से यहां से आपको कॉस्चन पुछा जाता है तो जैसे कॉस्चन आपको क्या पुछा जाएगा कि हूँ प्रपोस फाइव किंडम क्लासिफिकेशन तो और कब उन्होंने प्रपोस किया थ तो फाइव किंडम क्लासिफिकेशन प्रपोस किया था मैं इसको ब्लेक से लिख ला हूँ र्एच वीटेकर सो र्एच वीटेकर प्रपोस फाइव किंडम क्लासिफिकेशन और कब उन्होंने प्रपोस किया था यह भी आपको पुछा जाथा है Census Reese आरेच वितेकर किसने five kingdom classification दिया था तो आरेच वितेकर in 1969 five kingdom classification और वो पाच kingdom थे kingdom monera, kingdom protista और दुसरा जो उन्होंने kingdom दिया था वो था kingdom fungi, फिर plantai and animalia एनी में लिया, वच्चो यह जो पोईंट है, वो प्रपोस फाइव किंग्डम क्लासिपिकेशन, सो रह वी टेक कर इन 1969 प्रपोस फाइव किंग्डम क्लासिपिकेशन, मतलब कि हम ऐसा बोल सकते हैं कि 1969 में आरेच विटेकर ने जितने भी लिविंग और्गेनिजम थे, वो सारे लिविंग और्गेनिजम को उन्होंने फाइव किंग्डम में डिवाइट कर दिया था, यहांसे आपको नीट में कॉश्चन पुछा जाता है, काफी बार आप देख होगे पिछले साल के जो नीट के प्रिवेस एर्स के जो नीट के या तो PMT के जो कॉश्चन पेपर है, उसमें आप डूंड़ोगे ने ता आपको काफी बार यह कॉश्चन पूछा गया है, कि हूँ प्रपोस फाइव किंग्डम क्लासिपिकेसन और कब, और कौन से थे, वो अलग-अलग किंग्डम में डिवाइड कर दिया था उन्होंने, तो on what basis, कौन से बेज पे, बेज उन्होंने क्या लिया था, तो on what basis, आरेच वी टेकर, क्लासिफाई, और लिविंग और गेनिजम, इन फाइव किंग्डम क्लासिपिकेसन, ब्रप, फाइव सिस्टम और क्ला अर्गेनिजम इन्टो फाइव सिस्टम और क्लासिफिकेसन, तो बेज क्या था, तो जैसे आप बेज देखोगे, तो first उन्होंने लिया था, cell type, फर्स जो उन्होंने लिया था, वो था cell type, कि जो लिविंग और गेनिजम थे, वो कैसे थे, तो cell type में जैसे उन्होंने लिया था, कि उनको मालूम था, कि every living organism, made up of cell, जो cell, तो cell is the fundamental and structural unit of all living organism, अन्होंने फर्स क्रैटेरियल लिया था, कि उन्होंने देखा कि cell type, कुछ और गेनिजम जो है, वो प्रोकैरियोटिक है, जिनका सेल अच्ची तरसे से डेवलोप नहीं है, कुछ और्गेनिजम है, वो eukरियोटिक है, तो first जो उन्होंने खर्डेरियल लिया था, वो था cell type, पर्स क्राइटरियमकर टाइप निसड़ा जुँझे बोड़ी और्टेरिय में बनेो था कुछ औरगिनिजम यूनिसेल्यूलर थे तो उन्हों ने यूनिक अलग गुरूप रख ray यू यूनिसेल्यूलर थे incentives अफ़ीजू एक ही सेल से बने हुए है कुछ organism multi cellular है अब multi cellular में भी शिफ cellular level of body design है या तो tissue level of body design organ level of body design या तो organ system level of body design या तो level of organization तो second जो उन्होंने criteria लिया था वो था body और्गेलाइजेशन थार जो उनका क्राइटेरिया था वो था मोड ओफ न्यूट्रीशन थार जो उन्होंने क्राइटेरिया लिया था वो था मोड ओफ न्यूट्रीशन मतलब कि organism का जो nutrition का जो more of nutrition था वो क्या था कि whether organism autotrophics और heterotrophics मतलब उन्होंने देखा कि क्या organism autotrophic है या heterotrophic है तो थर्ड जो उन्होंने criteria लिया था वो था more of nutrition दुसरा जो उन्होंने criteria लिया था वो था more of reproduction कि organism किस तरह से reproduce करते थे mode of reproduction mode of reproduction में उन्होंने देखा कि कुछ organism some organism perform asexual reproduction whereas other organism perform sexual reproduction तो ये उन्होंने criteria लिया था organism को classify करने के लिए कि जो mode of nutrition है तो कुछ organism sexually reproduce करते थे कुछ organism asexually reproduce करते थे कुछ दोनों तरह से reproduce करते थे बरबर sexual भी reproduce करते थे और asexually reproduce करते थे जो लास्ट उन्होंने जो criteria लिया था वो था phylogenetic relationship है तो लार्ट जो criteria था वो था phylogenetic रिलेशन्सीब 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 तो लार्ट चो ख्राइटेरिया लिया था वो था phylogenetic रिलेशन्सीब के और्गेनिजम का जो evolution है कौनसे और्गेनिजम के ancestor क्या होंगे उनका relation क्या है जैसे आप देखोगे तो जो थ्री चेमबर हार्ट वाले और्गेनिजम है तो साइद वो टू चेमबर हार्ट वाले और्गेनिजम इवोल हुए होंगे या तो उन्होंने अपने आपको मोडिफाइट किया होगा तो यह क्राइटेरिया उन्होंने लिया था फेलो जीनेटिक रिलेशन्सीब सो यहां से भी मतलब आपको नीट में कॉस्टिम पूछा जाता है कि जो आरेच वीटे करने है वीटे करने जो फाइव किंडम क्लासिफिकेशन दिया था या तो आरेच वीटे करने जितने भी लिविंग और्गेनिजम थे उनको जो पांच किंडम में डिवाइड किया था तो उन्होंने क्या बेज लि क्लासिफिकेशन तो जो पाँच किंड़म और्गेनिजम है आरेच विटेकर ने जितने भी लिविंग और्गेनिजम थे उनको फाईव किंड़म में डिवाइड किया था किंड़म मोनेरा, किंड़म प्रोटेस्टा, फंजाई, प्लांटी और एनिमेलिया अब इनके बीच मे हम कंपेरिजन करते हैं, इनके केरेक्टर के बीच में कंपेरिजन करते हैं, केरेक्टर जो है, इनके कंपेरिजन करते हैं, कि जैसे के मोनेरा के अंदर जो और्गेनिजम है, उनमें क्या केरेक्टर से, प्रोटेस्टा में जो और्गेनिजम है, उनके अंदर क्या केरेक्टर जा what are the differences between the kingdom Monera or kingdom protest से आपको काफी सारा knowledge मिलेगा तो हम यहां पर देखता है comparison तो जैसे आप देखो तो फर्स्ट जो हम comparison करते हैं वह हम comparison करते हैं cell type तो फर्स्ट जो कमपेरिजन होगा वह होगा चैल टाइप कि जो मोनेरा के अंदर जो ऑर्गेनिजम है उनका सेल के सा होता है जैसे हमने देखा कि जो आरच वीटे करने चैल टाइप देखा था मतलब किस तरह से इसके एकोडिंग उन्होंने लिविंग ऑर्गेनिजम को क्लासिफाइफ किया थ तो याद रखो किंग्डम मोनेरा के अंदर जो और गीनिजम होते हैं, वह सारे प्रोकेरियो टीक होते हैं, जिसे बेक्टेरिया की आप बात करो, तो ओल बेक्टेरियाज और गीनिजम होते हैं, प्रोकेरियोटिक मतलब क्या होता है कि जो सेल होता है उसमें न्यूक्लियस एपसेंट होता है न्यूक्लियस नहीं होता है न्यूक्लियस नहीं होता है न्यूक्लियर मेंब्रेन नहीं होता है कुछ प्रोटीन होते जैसे के हिस्टोन प्रोटीन तो हिस्टोन प्रोटीन भी इन तो इनके अंदर mitochondria present नहीं होगा तो किंग्डम मोने रखे अंदर जो भी और्गीनिजम होंगे और प्रोकेरीोटिक और्गेनिजम् बाकी सारे याद रखो kingdom मोने रखे बाद जितने भी और्गेनिजम है वो सारे युकेरियोटिक और्गेनिजम् मिंस के protista के अंदर जो organism होंगे वो भी eukaryotic होंगे fungi के अंदर जो organism होंगे they are also eukaryotic planty they are eukaryotic organism and animalia eukaryotic organism आपको याद रखना है except kingdom molera बरबर सारे kingdom के अंदर जो organism होंगे वो प्रोके यूकेरियोटिक होंगे निसके इन सारे organism के अंदर cell अच्छी तरह से डेवलोप होगा cell membrane nuclear membrane present होगी membrane bound organals भी इनके अंदर present होता है तो फर्स जो हमने criteria लिया वो था हमारा cell type cell type के coding kingdom मोलेरा प्रोकेरियोटिक होते बाकि सारे जो kingdom है वो यूकेरियोटिक होते second जो हम criteria लेते वो है cell wall cell wall तो second जो हमारा criteria होगा वोगा cell wall तो मोलेरा के अंदर cell wall present होती है present प्रोटिस्टा में भी present होती है फंजाई में भी present होती है प्लांटी के अंदर भी present होती है cell wall present होती है और एनिमेलिया absent तब देखो तो अगर cell wall के according हम देखे तो उमरे पास दो तरह के organism है एक जिनमें cell wall होता है दुसरा जिनमे cell wall नहीं होती है तब देखो मोनेरा प्रोटिस्टा फंजाई प्लांटी इन सबके cell के अंदर cell membrane के अलावा cell wall भी present होती है cell wall भी present होती है it is very important point very very important point जबकि एनिमेलिया मतलब हमारी बात करें जो vertebrates है उनकी अगर आप बात करें जैसे phyces हो गए amphibians हो गए reptiles हो गए mammals हो गए बरब एवस हो गए तो इनके cell में cell membrane के अलावा cell wall absent होती है यह बहुत important point है आपके लिए so please write down it तो सिर्फ एनिमेलिया में जो एनिमेलिया के जो cell होते हैं उनमें cell wall absent होती है बाकि except एनिमेलिया सारे जो अधर kingdom है उन सब के cell के अंदर cell membrane के अलावा cell wall present होती है अब जीसे बच्चों देखो यहां से आपको कुछी नीट में question पूछे जाते जैसे example आप ले लो monera तो मैंने आपको क्या बता है कि monera के जो cell wall होता है तो cell membrane के अलावा इनकी cell wall भी होती है तो monera की जो cell wall होती है वो non cellulosic होती है यह आपको question पूछा जाता है प्लीज राइट डाउन इट बड़ब monera की जो cell wall होगी वो non cellulosic होगी non cellulosic membrane मतलब कि जो cell wall होती है वो non cellulosic होती है मतलब cellulose से नहीं बनी होई होती है किस से बनी होई होती है तो polysecrite polysecrite plus amino acid तो it is very important point बहुत ही important point है नीट के लिए काफी माहिने रखता है यह नीट के लिए बहुत important है so monera की जो cell wall होती है it is consists of polysecrite plus amino acids it is very important point okay now दूसरी हम बात करते ही जैसे fungi की हम बात करते हैं इनके अंदर कुछ प्रोटिष्टा होता है जिनमें cell wall होती है बरबर फंजाई की अगर आप बात करो तो फंजाई की जो cell wall होती है यह फंगल cellulose से बनी होती है साइटिन से बनी होगी या तो फंगल cellulose तो यहां से भी मतलब आपको question पूछा जाता है कि फंगल cell wall is consists of प्लीज रिमेंबर यहां से आपको नीट में question पूछा जाता है कि जैसे अमने देखा कि kingdom fungi के अंदर जो organism involves होते हैं उनमें cell wall present होती है और सेल वोल इस मेड़ आप साइटिन और फंगल cellulose या तो साइटिन साइटिन से बनी होगी या तो फंगल cellulose से बनी होगी तो प्लीज राइट डाउन बहुत ही important point है तो जो fungi की जो सेल वोल होती है इस मेड़ आप साइटिन साइटिन और या तो फंगल cellulose फंगल cellulose से बनी होगी अंडर्स्टूड अब दूसरा देखो तो प्लांट तो प्लांट में सेलवोल प्रिजेंट होती है और प्लांट की जो सेलवन होती है जो फिलनो dese treatment upon इस एप मेंड़ आप सेल आप सेल्यूल्ड और अएनिमर में तो सेलवन प्रिजेंट नहीं हो होती है तो हमको लिक्किने की जरूर नहीं है तो यह जो character है इस वेरी वेरी important characters काफी सारे important characters है दूसरा next जो हमारा comparison है characters के बारे में वो comparison है हमारा body organization तो next जो हम comparison करेंगे वो body organization organism कैसे होते हैं तो आप देखो तो जो monera होते है monera इनकी body एक ही cell से बनी होती है मतलब के cellular होती है cellular level of organization body organization जो होगा न वो cellular level होगा protesta में भी cellular level of organization होता है तो यहां पे भी cellular होगा protesta के अंदर भी cellular होंगे cellular level of organization understood now fungi के अंदर जो organism होंगे दे आर multi cellular याद रखो fungi के अंदर जो organism होंगे दे आर multi cellular multi cellular मतलब के बहुत सारे cell होंगे but loose tissue होता है याद रखो हो multi cellular but loose tissue होंगे but loose होंगे loose tissue प्लांट की अगर हम बात करें तो और्गन और्गन होते है या तो tissue अगर आप देखोंगे प्लांट की अगर हम बात करें तो प्लांट की जो और बड़ी और्गन जेसन होते है उनमें और्गन होते है और्गन बरबर जैसे एक्जमपल आप ले लो स्टेम हो गया लिव्स हो गया बरबर रूट हो गया तो और्गन होता है और्गन system level of organization इनके अंदर एपसेंट होता है एनिमल की आप बात करो तो एनिमल में और्गन system level of organization और्गन system level of organization इनिमल के अंदर जो और्गनिजम आते हैं उनमें और्गन system level of organization पाए जाता है जैसे आप देखो तो हमारे और्गन होते हैं और और्गन से एक system बनती है जैसे एक्जमपल माउथ आपका हो गया टॉंग हो गया टीथ हो गया ओसो फूर पाइप हो गया आपकी स्टमक हो गया स्मॉल इंटेस्टीन लार्ज इंटेस्टीन पेन क्रेस ओ गया लीवर गया यह टूस दिस आर्गन अनदे ओल परफोर्म सेंचन यह सारे सेंचन परफोर्म करते हैं जै कोडिनेट विद इच अदर रंड़ देफोर्म होगन system and that system is known as a elementary system या तो digestive system तो उसको हम बोलते हैं digestive system understood तो जो मरा point हो गया वो क्या हो गया cell type क्या होता है cell wall क्या होता है body organization के according cellular cellular multicellular organ या तो tissue या तो organ system level of organization अब हम जो last point के बारे में बात करते हैं जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा important है वो है आपका more of nutrition तो last जो हमारा point होगा more of nutrition ये लोग किस तरह से nutrition लेते है more of nutrition तो more of nutrition के अगर आप बात करो तो मोनेरा के अंदर जो more of nutrition होता है वो autotrophic हो सकता है या तो हीटेरो ट्रॉफिक होगा दोनों तरह का more of nutrition होता है autotrophic autotrophic और हीटेरोट्रोफिक हीटेरोट्रोफिक याद रखो तो मोनेरा में जो more of nutrition होगा that is autotrophic और heterotrophic autotrophic में भी दो तरका होता है means कि some monarians कुछ monarians होते हैं they perform chemo synthetic means कि ये अपना खाना खुत बनाते हैं but they do not perform photosynthesis ये लोग chemo synthetic करते हैं तो autotrophic में भी आप देखोगे तो कुछ monarians होते हैं they are chemo synthetic some monarians are photosynthetic और अगर ये लोग autotrophic नहीं है if they are not autotrophic means कि if they do not perform autotrophic mode of nutrition so then they are heterotrophic वो कैसे होंगे heterotrophic होंगे अब protista की अगर आप बात करते हैं प्रोटिस्टा के अंदर जो organism होते हैं तो इनका जो more of nutrition होता है वो या तो autotrophic होगा या तो parasitic होगा या तो heterotrophic होगा मिसके autotrophic या तो heterotrophic और heterotrophic दोनो नहीं और heterotrophic इवन ज्यादा तरफ जो प्रोटिस्टा देखोगे तो they are parasitic mode of nutrition they possess parasitic, parasitic mode of nutrition फंजाई के अगर आप बात करो, फंजाई तो फंजाई जो होते हैं they are not autotrophic, they are not autotrophic इनका जो more of nutrition होता है, it is heterotrophic तो इनका जो more of nutrition होगा, वो heterotrophic होगा heterotrophic, अब heterotrophic में आप देखोगे न, तो कुछ फंजाई होते हैं वो सेप्रोफाइटिक होते, means that they depend on the decay material जो सड़ी हुई चीज होती है, उसको ये लोग खाते हैं तो heterotrophic में आप देखोगे, तो संग फंजाई और सेप्रोफाइटिक कुछ फंजाई होते हैं, वो सेप्रोफाइटिक होते हैं सेप्रोफाइटिक mode of nutrition इनकीसी में आप देखोगे तो parasitic mode of nutrition parasitic mode of nutrition understood, प्लांट की आप बात करते हों बच्चे होते हैं यह तो बच्चपन से हमको मालूम है कि प्लांट fota synthesis करता है मतलब कि प्लांट अपना खाना खुद बनाता है तो प्लांट में जो mode of nutrition होता है it is autotrophic mode of nutrition pivot और photosynthetic तो प्लांट में जो mode of nutrition होगा वो autotrophic होगा autotrophic और ओटो ट्रोफिक में क्या होता है वो फोटो सिंतेटिक ये लोग फोटो सिंतेटिक करते है फोटो सिंतेटिक एनिमल के अगर हम बात करें तो अबेसली एनिमल में जो more of nutrition होता है वो हिटेरो ट्रोफिक होता है एनिमल के अंदर जो mode of nutrition होता है वो हिटेरोट्रोफिक होता है हिटेरोट्रोफिक mode of nutrition अब हिटेरोट्रोफिक में कुछ हर्भी वर्स होते हैं मतलब कि सिर्फ प्लांट को खाते हैं कुछ कार्गनिवर्स होते हैं बरबर मिसके जो एनिमल को खाते हैं कुछ दोनों को खाते हैं प्लांट को भी खाते है और एनीमल को भी खाते हैं तो उनको हम बोलते हैं उनके characteristics के according उनके बीच में comparison करते हैं, थोड़ा first revise कर लेते हैं, जिसे first हमने comparison किया, cell type, prokaryotic, eukaryotic, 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 cell wall, monera में present, protesta में present, fungi में present, plant में cell wall present, animal में cell wall absent, body organization की बात करें थो, monera के अंदर cellular, protesta के अंदर cellular, fungi के अंदर multicellular, but loose tissue, plant के अंदर organ और system tissue, और एनिमल की बात करें तो organ system level of organization, more of nutrition के अगर आप बात करें तो monera autotrophic या था heterotrophic होते हैं, protesta autotrophic या था heterotrophic या था parasitic, fungi जो होते हैं, वो heterotrophic होते हैं, saprophytic या था parasitic, plant autotrophic और animal heterotrophic, तो बच्चों, आज हमने देखा, comparison हमने देखा, जो five kingdom classification में, जो organism है, उनके characters के बीच में हमने comparison किया, so thank you very much for watching my lecture, keep watching and keep studying, thank you.